हलो प्रेंट्स मैं परम जोद कौर और वेलकम है आप सभी का मेरे वायती चैनल कजब अधरेट पीजे कौर आज सुबह की शुरुआत होती है हेलपर धीदी के आने की घंटी के अवासे आज मुझे वीडियो बनानी है तो मैंने सुचा क्यों नहीं आपके साथ मिलकर ही आज में थोड़ा ब्राइट होने वाला है मैंने अपने फेस को अच्छी से साफ किया साफ करकर मैंने उस पर थोड़ा moisturizer लगाया उसके बार मैंने primer लगाया अच्छे से primer लगाया अपनी आई अब मैं अपनी eyebrow set करूंगी eyebrow के लिए मैं pencil का यूज नहीं eyebrow pencil का यूज नहीं करती बलकि मैं brush के help से अपनी eyebrow set करती हूं अब मैं concealer लगाया मैं औरेंज करेंग का अपना makeup चाहिए था मैंने इसको हलका सा पहले अपने हाथ की help से मिक्स करा फिर इसके बाद मैंने को मैंने sponge की help से उसको blend किया अच्छे से blend किया क्योंकि हां से इतना अच्छा हो जाता है पर इतने नीटनेस और सफाई नहीं आती है तो इस पंस हम अगर dab dab करते वे इसको करते हैं तो बहुत अच्छा result आता है यह कहलो फ्रेंग जिस तान से हम cricket खेलते हैं उसके लिए हम पिस्ट या करते हैं उसी तरह से मेकप करने से पहले यह बहुत जरूरी स्टेप है जो हमें बहुत अच्छे से करने होता है अगर हमें सफाई से नहीं करेंगे तो हमारे मेकप के अंदर अच्छा लूप हमारे मेकप का अच्छा लूप नहीं आएगा इसलिए देखिए मैं बिल्कुल एक एक चीज बारी की से करती जा रही हूं क्योंकि मुझे आज सोड़ा स्पेशल मेकप करने हैं तो गनपतिज हमारे हैं आने वाले हैं तो इसके बाद मैंने लगाई इसके उपर अपनी CC क्रीम अपनी उंगली की हैल्फ से मैंने अपने CC cream लगाई मैं foundation यूज नहीं करती हूँ इसलिए मैं CC cream लगा रही हूँ मैंने या पर CC cream लगाई उसको भी मैंने sponge की help से अच्छे से dab-dab करते हुए अपने face के उपर सब तरफ लगा लिया यह देखिए मैं अच्छे से इसको dab-dab कर मैं कहीं मुझसे ममल नहीं रही ते यह देखो अब मेरा face देखो अभी भी लग रहा है ना private अगर अभी आपको शायद over लग रहा हुआ लेकिन नहीं है अभी थोड़ी दियर में सब settled हो जाएगा अब मैं करती हूँ अपने face की contouring, contouring करना बहुत जरूरी है मैं jaw line से लेके chin तक आती हूँ तोनों साइड में दुस्रे साइड भी jaw line से चीन तक करती हूँ क्योंकि contouring से face थोड़ा छोटा और अच्छा लगता है मैं थोड़ा heavy look चाहिए तो इसलिए मैंने अपने cheeks पर उपर की तरफ करते हुए contouring करी है अब nose मुझे लंबी चाहिए इसलिए मैंने nose पर भी contouring की है friends मेरा forehead बहुत broad है तो forehead पर contouring करना मेरे लिए बहुत must है इसलिए मैंने forehead पर भी contouring की है अब देखे एक होता है कि contouring करने के बाद उसको तुरंद हम इसको मैंने देखे मेरे थोड़ा उसे double chin है कि problem है तो मैंने इस मैंने छोड़ दिया contouring करके उगा चैश्याइब फिर मैंने इसके उपर highlightत कर लिया क्योंकि मेरे मेरे सब एक साथ brand करने वाली हूं यह है स्टैप एस टैप करने चाहिए लेकिन मैंने नहीं करा मैंने इसके छोड़ दिया फिर मैंने highlight किया अब मैं इसके उपर लगा रही ह मस्कारा लगाया वो भी इसलिए की वीडियो मतला मेरी बहुत जादा लंबी हो जाए कि इसलिए मैं सब सब करके छोड़ दिया है अब यह तीन स्टैप होता है अलग-अलग ब्लैंड करना चाहिए लेकिन मैंने मैं सारा एक साती करूंगी अब मैंने अपने आखों पे लाइन यहां पर अपनी आइस बिल्कुल सिंपल रखने वाली हुँ अब मैं अपना अब मैं एक ब्रेश की है अब मैं इसको सब को ब्लैंड कर रही हूं यह देखो यह अपने उपर रिपाइन करता है कि आप किस ता करो इसे आप तीन स्टैप में भी कर सकते हो आप इसे एक स्टै अब आता है मेरे पास बहुत सारी है मैं लिप्स्टिक की वीडियो भी लेकर आने वाली हूं यह ग्लास पनिस की मैंने पिंक कलर के लिप्स्टिक यूज़ करी है यह देखिए मेरा लूप आती है अब आप बताएं कैसा आप मैंने थोड़ा फ्रेंड्स मैंने पहले ही अप बताएं कैसी लग रही हूं मैं मैंने जो साड़ी है दोटी स्टाइल में बांदी है फर्स्टाइम मैंने दोटी स्टाइल में साड़ी बांदी है क्योंकि गनपती जी हमारे घर में आने वाले हैं तो मैंने उनका वेलकम उनी के स्टाइल में किया है गनपती बाबा के स्टा और यहाँ आप को मेरी वीडियो केसी लगिए मुझे कमीन बताइए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइप कीजिएगा और इसीतरा की इसन पर ऊप्रेश्जेंग कीजा ओर इस Merci